गुद मोर्निंग दियर स्टुडेंट्स, आज हम सोल करेंगे अक्सर साइज 10.1 तो जो फर्स्ट कुषिन आपके पास कहा है, जो फर्स्ट है आपके लिए करके दिखाया गया है, बाके आपने इनको करना है तो यहाँ पर आपके पास जो फर्स्ट है आपके पास एक बोटल, तो यह बोटल है उसको अगर आप देखेंगे साइड व्यू से और टोप व्यू से तो यह उसका side view है तो side view आपको given है यह आपके top view given है तो side से जो bottle दिखेगी आपको वो इस type से दिखेगी और जो उपर से आपको bottle दिखेगी वो आपको इस type से दिखेगी क्योंकि आपके पास अगर आप देखे तो यह तो bottle का क्या हो गया आपके उपर धकन हो गया और ये आपके उसकी क्या हो गई बोटल ऐसी दिखाई देगी इसी type से आपके पस यहाँ पर क्या है एक weight है क्या है weight यहाँ आपके पस 5 kg क्या है weight है अगर आपको weight को आप side view से दिखाई देगा याँ इससे हो पर this तोप से आपका कैसा दिखाई देगा ऐसा दिखाई देगा यानि आपके पास क्या हो गया यह टोप से इस टाइप से दिखाई देगा तो आपके यह तो क्या हो गया यहाँ पर वेट का साइड व्यू हो गया और यह क्या हो गया टोप व्यू हो गया next के आपके पस जो CA यहापर क्या है फ्लास्क यानि यहापर एक bottle type में आपको एक thermos given है अगर आप इसको side से दिखेंगे तो इस type की shape आपको यहापर दिख रही है तो यानि इसका side view होगा आपका यह होगा और जो इसका top view होगा यानि आप इसको top से देखेंगे तो top से कैसी दिखाई देगी कि आपके पास जो इसके ऊपर का होगा यह उपर से ऐसी दिखाई देगी और यह इसकी क्या होगई रसी होगी जो इसका पट्टा है तो यह आपको कैसा दिखाई देगा यह इसका क्या होगा है Top View होगा Next आपके पस क्या है Cuff and Skirts तो यहाँ पर आपके पस माली यह आपका कफ है और यह आपके पस क्या है Plate है तो अगर इसको आप देखेंगे तो आपके पस यह Cuff और Plate यहां पर दीख रहे तो यह क्या होगा side view होगा और इसका top view यानि आप उपर से देखेंगे तो आपके पास same type से यह तो आपके पास क्या दीख रहे आपकी plate दीख रहे और यह क्या है आपका cuff है तो यानि आप यहां पर इसको top view से match कराएंगे आपका next जो container है उसको container का अगर आपके पास side view देखेंगे तो side view आपका जो यह बचा वाई यह क्या है इसका side view है और यह का इसका top view अगर आप top से देखेंगे तो आपको container इस type से दिखाई देगा यह उसका क्या होगा और यह के मोटाई होगे यानि आपको container का जो side view होगा वो यह होगा और जो top view होगा आपका ऐसा दिखाई देगा के लिए students next question आपके पास question number second जो second question इसमां आपको बताना यहां पर for each of the given solid the three view are given यहां पर three view आपके पास given है identify for each solid the corresponding top front and side view top view, front view and side view तो आपके पस यहां पर सबसे पहले क्या है उन्हें an almira तो यह जो almira है इसके आपके पास क्या है top view है side view और front view है तो अगर front से देखेंगे तो आपको यह इफ का front view है तो यह आपका front view होगा कौन से वी हो गई आपका फ्रेंट अगर आप इसको साइड से देखेंगे तो साइड से आपको यह इस टाइप की दिखाई देगी तो यह आपका जो सैगेंड यह इसका क्या होगा साइड भी होगा और अगर टॉप से देखेंगी सलमीरा को तो टॉप से इस टाइप की दिखाई देगी तो यह इसका क्या होगा टॉप वी होगा सेम टाइप से आपके पास क्या है यहाँ पर जो बी पार्ट है यह मैच बोक्स यानि यहाँ पर आपके पास एक माचिस दिखाई गई है तो आपको देखना है कि टोप से कैसी दिखाई देगी, साइड से कैसी दिखाई देगी और आपके पास फरंट से आपकी कैसी दिखाई देगी, तो यहाँ पर आपके लिए clear है कि आपके पास यहां पर अगर आप देखेंगे तो जो first है आपके पास क्या है यहां पर है अगर आप side से देखेंगे तो यह आपका side view होगा यह जो black यह क्या है यहां पर side view होगा है अगर आप यहां से side से देखरे तो यह side view हो गया अगर आप इसको front से देखरे हैं तो यह आपको stripe की दिखाई देगी तो यह इसका क्या होगा से नैस्क आपके पास यहां पर आपके टेली विजं गेवन है जो टेली उ confusing यह उसको आप देखेंगे यहाप तो आपके पास top front end side और आपके पास इसको साइड से देखेंगे तो तो अगर आपको इसको साइड से डिखाई देगा तो अगर अगर तो अगर टोप से ऊपर से देखेंगे तो आपको ये टीवी इस टाइप से दिखाई देगा तो ये इसका क्या होगा है टोप व्यू होगा है क्या होगा है ये टोप व्यू होगा है नेक्स्ट आपके पास क्या गिवन यहां पर कार गिवन है तो जो कार है उसका आपके टोप view है आपके पास क्या हैmor पर की खरैसर में और और आपके पास आपके डी का तो फरस्ट हुआ है अगर आप आगे से देखेंगे तो आपको पहल कोर इसनिखा देखी रही है कि यहान पर की क्या है सतर दिखाई दिर आपको यह इसका होगा यहां यहां पर यहां पर देखा है कि side view, front view and top view next question फिर से आपको third question आपको क्या करना है यहां पर for each given solid identify the top view, front view and side view same type से आपको यहां पर identify करना है कि इनका top view होगा, front view होगा और side view होगा वो क्या होगे तो यहां पर आपके पास जो first है, तो first का जो a part है आपके पास यहां पर front view, side view और top view तो अगर आप front से देखेंगे तो आपको किस type कर दिखाई देगा यानि आपके पास अगर आप front से देखेंगे तो आपको जो आपको यह diagram यह type कर दिखाई देगा तो यह तो क्या हो गया front view क्या हो गया यह front view अगर आप इसको top से देखेंगे तो आपकी पास 1, 2, 3 यानि तीन box दिखाई देंगे तो यह क्या हो गया हमारे पास top view क्या हो गया top view अगर आप side से देखेंगे तो आपको same type से दो बोक्स दिखाई देंगे तो यह क्या हो गए आपका side view यानि side view और front view आपका दोनों same ही है यहाँ पर लेकिन top view आपका क्या दिखाई देगा आपका यह है one box आपका यह है अगर आप side से देखेंगे इसको तो यह आपके पस क्या होगा इसका side view अगर आप इसको second में अगर आप इसको front से देखेंगे तो front से क्या दिखेंगे एक box two box three box तो यह आपका क्या होगा front view अगर आप top से देखेंगे तो 1, 2, 3, 4 तो आपके पास ये क्या होगा है? Top View क्या होगा हमार पास? Top View होगा Same type से आपके पास जो C part है उसको अगर आप देखेंगे तो आपको front से देखेंगे तो आपको 1, 2, 3, 4 तो ये क्या होगा? Front View क्यों आपको Front View अगर आप इसको ऊपर से देखेंगे तो आपको दोई बॉक्स दिखाई देंगे याँनि यहाँ पर आपने फिर से आपको Top View, Front View and Side View को देखा है next question question number fourth draw the front view, side view and top view of the given object यहाँ पर जो आपके पास यह object given है इनको आपने क्या करना है draw करना है front view, side view and top view तो आपके पास जो first हो कह है military tent जो military tent है तो उसको front view देखेंगे तो आपके पास जो यह triangle है इस type से आपका क्या होगा यह front view होगा यह क्या आपका front view अगर side से देखेंगे तो आपको इस type का जो face दिखाई देगा यह क्या आपके पास side view है और top से कैसा दिखाई देगा आपको military tent आपको एक line दिखाई देगी यानि military tent है उसकी top view होगा वो यह होगा second आपके पास यह table table है उसको अगर आप top से देखेंगे तो आपको इस type से एक rectangle में दिखाई देगी अगर उसको front से देखेंगे तो आपके पास यह क्या front view है और side से देखेंगे तो यह क्या इसका side view है यानि side से देखेंगे तो आपको इस type से दिखाई देगा same type से अगर आपके पास यहाँ पर आपका क्या है nut तो इसको अगर आप देखेंगे तो आपके पास किस type से दिखाई देगा कि आपके पास जो यह है आपके पास यह क्या इसका front view है अगर front से देखेंगे तो भी इसको इस type से आपकी 3 box दिखाई देगे अगर side से देखेंगे तो भी आपको ये इसी type से 3 box से दिखाई देंगे अगर आप top से देखेंगे तो ये आपका क्या होगा है top view यानि top से वो ऐसा ही दिखाई देगा जैसा वो आपका ऊपर से दिखाई दे रहा है next आपके पास के hexagonal block hexagonal block उसका अगर front view है तो आपके पास ये क्या होगा hexagon होगा ये क्या होगा front view होगा अगर आप side view से देखेंगे तो आपके पास ये 1,2,3 यानि जो ये 3 rectangles बनेंगी ये आपके पास side से भी दिखाई देंगे और top से भी दिखाई देंगे तो आपका जो top view और side view होगा वो क्या होगा आपका यहाँ पर same होगा next के is dice dice का top view क्या होगा आपको ये जो 2 point दिख रही है ये क्या है आपके top view है side में क्या है आपको 1 दिखेंगे और front में क्या आपके पास 3 दिखेंगा तो यह आपके पास क्या है top view, side view and front view अब आपके पास last है वो क्या है आपके पास a solid तो यहाँ पर जो solid है उसको आप देखेंगे तो आपके पास वो top से कैसा दिखाई देगा side से कैसा दिखाई देगा और front से कैसा दिखाई देगा अगर आप friend से देखेंगे आपको तो front से दिखाई देगा 1,2,3 यानि इस type से दिखाई देगा front से तो यह इसका क्या होगा? friend view होगा यानि फ्रेंट से आपको यहाँ पर तीन box दिखाई देगे 1,2,3 अगर आपको यहाँ पर देखना है कि आपका जो second है दिखाई देंगे कि 2 box तो आपकी यहाँ पिछाएंगे और 1 box आपका यह है तो आपको इस टाइप से दिखाई देगा यह क्या हो गया है यहाँ पर side और यह क्या है front अगर आप इसको top से देखेंगे तो आपको 1, 2, 3 यानि 3 दिखाई देंगे तो आपको अगर top से देखेंगे तो आपको फिर से same front type से दिखाई देगा जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाया गया है यह आपको क्या होगा यहाँ पर top view अगर top से देखेंगे तो आपको इस type से इस solid को हम देख पाएंगे तो यह आपके पास के front view, side view and top view के लिए students तो इस वीडियो हमने exercise 10.1 को complete किया है नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट exercise को solve करेंगे Till then, thank you